जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले में आतंक वादियों ने पुलिस पोस्ट पर हमला कर दिया है जिस हमले में तीन पुलिस कर्मी शहीद हो गए हैं आतंक वादियों ने शोपियां जिले के जैन पुरा इलाके में आतंकियों ने अचानक पुलिस पोस्ट पर अंधा दुंद फाइरिंग की जिससे पुलिस के जवानों को समखलने का मौका भी नहीं मिला इस दौरान ड्यूटी पर तैनाथ तीन पुलिस कर्मियों की मौत हो गई वहीं एक जवान गंभी रूप से घायल हो गया हमले के बाद आतंकियों ने पुलिस कर्मियों के हथियार भी लूट लिये शहीर जवानों का नाम अब्दुलमाजिद, मन्जूर एहमद और मौम्मद अमीन है पुलिस का एक जवान गंभी रूप से घायल है और उसे हॉस्पिटल ले जाया गया है हमले के बाद सेना और सुरक्षा बलो ने पूरे इलाके की घेरा बंदी करके हमलावरों के खिलाफ एक बड़ा अभियान शुरू किया है और पूरे इलाके में तलाशी अभियान जारी है ताकि हमलावरों का पता लगाया जा सके जम्मू कश्मीर में आतंकी घटनाएं लगतार बढ़ रही हैं ऐसे में पाकिस्तान के पी-म का बयान भी कम चौकाने वाला नहीं है पाकिस्तान के प्रधान मंतरी इमरान खान ने हाल ही में जम्मू कश्मीर को पूर्ण सहयोग जारी रखने की बात कही थी इम्रान ने कहा था कि उनका देश पाकिस्तान, जम्मू कश्मीर के लोगों को कूटनी तिक, राजनी तिक एवं नैतिक सहीयोग देना जारी रखेगा बता दें कि बीते दिनों अर्ध सैनिक बलो ने अभियान चला कर दो आतंकियों को मार गिराया था इससे पहले पाकिस्तान ने सीजफायर का उलंगन किया था जिसमें दो जवान शहीद हो गए थे घाटी में सुरक्षबलो ने इस साल अब तक 227 आतंकी मार गिराये हैं सेना के उत्तरी कमान के कमांडर लेटनेंट जनरल रनबीर सिंग ने बताया कि घाटी के स्थानी लोग सेना की मदद कर रहे हैं इसी का नतीज़ा है कि जवान बड़ी संख्या में आतंकियों को मार गिराने में काम्याब हुए हैं 2017 में सेना ने 213 जबकि 2016 में 150 आतंकी धेर किये थे ब्यूर रिपोर्ट भारत तक